साथियो नमस्कर ग्लुवल ग्यान चैनल पे आपका स्वागत है साथियो जो हमारे मित्र स्लेवस भेजे हैं जेई के लिए इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद क्योंकि उस पे काम करना पड़ेगा क्योंकि हमें पता नहीं है हम सब चीजों को ध्यान में रखके ऐसा कर र से नहीं है तो इसलिए सब को सब है इसमें आए कुश्चिन क्यों चलते हैं दे स्टेंडर्ड वील गेज और पैसेंजर बीजी कोचिंग स्टॉक कीज तोजन सिक्संडर डेवें कितना हो जाएगा 600 mm हो जाएगा नेक्स्ट कुश्चिन है दे मैक्सिमम वील गेज और पैसे पैसेंजर बीजी कोचिंग स्टॉक कीज 1599 यानी 1599 mm होगा नेक्स्ट कुश्चिन क्यों चलते हैं कुश्चिन साथियों हमारा मिशन है कि आप जरूर सफलता पाएं जेई में और जेई बन जाएगा तो निश्चित रूप से हमें बड़ी खुशी होगी प्रसनाता होगी आए एक कुश्चिन फोर्ड की ओर चलते हैं लेंथ हवर बॉड़ी अफ आएस एफ बीजी कोचिज 21,337 mm इसका कितना अंसर हो जाएगा आईस एफ बीजी कोच का जो लेंथ हवर बॉड़ी है वो हो जाएगा एकीस जार तीन सो सेंतिस एमें हो जाएगा आए कुश्चिन पांच क्यों चलते हैं रिजीड विल वेज ऑफ आईसीए बेज आईसीए बीजी ट्रॉली इज 2,896 mm कितना हो जाएगा 2,896 mm हो जाएगा आए नेक्स्ट क्यों चलते हैं क्यों चलते हैं क्यों बच्छे एट वाट इंटरवल दा इंसेंटिब क्लीनिंग अफ एनी कोच इस तो 1,000 मंथ होता है इंसेंटिब क्लीनिंग का टायमिंग कितना टायमिंग होता है 1 months आईए कोशन नुबर 7 क्यों चलते हैं कोशन नुबर 7 है वाट इस द इंटरवल फोर क्लीनिंग कोच वाट टेंक यह वाट टेंक की बात हो रहे तो यह भी 1 मंथ इसका होता है आईए ने तो इसका भी 24 मन्थ यानि 2 यस हो जाएगा इसका अंसर आएए नेक्स्ट क्यों चलते हैं इसका फूल फाम भी जरूर लिख लिजेगा इसका 42 मन्थ कहने से ताथ पर यानि 3.5 साल होता है इसका 42 मन्थ इसका अंसर क्या हो जाएगा जीएस साथियो वीडियो को बार बार देखिए या फिर आपको लगे तो इसकी साट भी लिजी और उसको देखते रहें ताकि आपको वेनिफीट हो नेक्स्ट कुश्टिन है कुश्ट नमबर फिप्टीन को देखिए इसका अंसर इसका आरे हो जाता है ट्रांस्पुटिशन को देखिए पैंट्री कारीज डाबलूसीं बी आपको जाएगा हो जाएगा नेक्स्ट कुश्टिन् नौट यूज़ इन आईसी एफ ट्रॉली तो यह जागा ड्रैग लिंक यह ड्रैग लिंक उसमें यूज़ नहीं किया जाता है इस ट्रॉली में आईए कुश्च नुबर 18 क्यों चलते हैं कुश्च नुबर 18 है ट्रांस्पोर्टेशन कोट्स आफ विजटिवल सेकेंड क्लास 3 टायर स्लिपर कोच फिटेट भीट सेल्फ जेनरेटिंग इलेक्टिकल एकुपमेंट इस डाबलो जी एस सी एन इसका अंसर होगा आईए कुश्च नुबर 19 की ओर चलते हैं वोट इस दे ट्रांस्पोर्टेशन कोड़ विजटेबल 3 क्लास 2 टायर स्लिपर कोच फिटेट भीट सेल्फ जेनरेटिंग इलेक्टिकल एकुपमेंट एंड लेडिस कंपार्टमेंट तो डाबलो जी एस सी एन वई हला कि इसमें वई है मैंने अल्रडी बताया है आपको त इस बिट्मिन ब्रेक गियर पिन एंड बुस से तो इसका हो जाएगा 1.5 mm रेलबे का मैक्समाम चीज में में होता है और mm को हमेसा ध्यान में रखिए आईए कुश्न में 22 की ओर चलते हैं कुश्च नमबर 22 है एज पर पॉलीशी सेर्क्यूलर नमबर 4 सेकंडरी एक्जमिने कोश्च नमबर 23 की ओर चलते हैं कुश्च नमबर 23 है इन कोच दा लोड़ ट्रांश्मिशन टक्स प्लेस्ट्रो साइड बेरर इसका अंसर हो जाएगा साइड बेरर आए कुश्च नमबर 24 की ओर चलते हैं दसी आई ब्रेक ब्रेक ब्लक शूट बीचेंज इफ वरन आउट तो 20 mm इसका अंसर हो जाएगा 20 mm आईए कुश्च नमबर 25 की ओर चलते हैं कुश्च नमबर 25 है दा ल टाइप कंपोजिट ब्रेक ब्लक शूट बीचेंज इफ वरन आउट ब्योंड 10 mm इसका क्या अंसर हो जाएगा 10 mm हो जाएगा नेक्स्ट कुश्च नमबर 26 को देखें के टाइप कंपोजिट ब्रेक ब्लक शूट बीचेंज इफ वरन आउट ब्योंड 12 mm इसका अंसर क्या हो जाएगा 12 mm आईए कुश्च नमबर 27 को देखते हैं कुश्च नमबर 27 है इसको हमेसा याद रखें 13, 26, 38 पुजट अगर आपको टेवल आता है 13 वंज़ा 30, 30, 30, 30, 30, 39 होना चाहिए लेकिन 39 नहीं है यहां फिर 38, 48 दुनों का अंतर जो है 10 है और 13 है तो 26 है देखें पहला 13 है तो दूसरा 26 यानि तेरा का अंतर अगला 38 है तो अगला 48 है इस पर कर आप रिमेंबर कर सकते हैं के स्टेंडर पाकिंग पीस आफ आइसेफ कोच का स्टेंडर क्या होता है तो 13, 36 और 38 होता है यह याद रखें आए कुशन में 28 को देखते हैं कोचिंग स्टक एक्सिडेंट इंवाल्मिंग यूमन लाइफ इंक्वेरी बाई सी आर एस इस कांसर क इसकोपिक एंटिकली इसकोपिक आई कुश्न में 30 को देखते हैं कुश्न में 30 है वर्ट इफटीज यूएश्ट्री देख्तित तो इंटरवल क्रैको जांच करनेक लिए यूस्ट यूस्ट बिटेस्ट कहरा जाता है साथियो तीक प्रिंग नेक्स्ट को देखें को देखे Q31 है, the original hall well bogey with a speed potential of 92 km per hour, the original hall bogey with a speed potential of 92 km per hour, Q32 को देखे, what is Q32 को देखना है, Q32 हो जाता है, what is Q32 को देखते है, Q32 है, Q32 हो चुक है, Q33 है, what is Q32 हो जाता है, Q32 को जाता है, Q32 कुशन में 34 है, Q22 हो जाता है, Q32 हो जाता है, Q hörtalife for flight utilization, categories of coaches is 40 years, इसका कितना हो जाएगा 40 years हो जाएगा आए कुश्ण नमबर 35 को देखते हैं प्रियोडी शीटी ऑफ प्रियोडिक आवर हॉल अर्निंग लिस्टेन 2.5 लाख किलोमेटर पर एन्यूमीज 12 मन्थ वन यर इसका अंसर हो जाएगा आए कुश्ण नमबर 36 को देखते हैं और कुश्ण नमबर 36 है कुश्ण नमबर 36 है कुश्ण नमबर 36 है दे स्टेंडर्ड थिकनेस ऑफ कंप्रेज जैशिंग राय रिंग सीज 6 अमेम इसका अंसर क्या हो जाएगा 6 अमेम आए कुश्ण नमबर 37 को देखते हैं टियर वेट अफ दे डबलू जी एस सी जेड एस सी कोच इस 49.30 तन इसका क्या अंसर हो जाएगा 49.30 तन आए नेक्स्ट कुश्ण 38 को देखते हैं पे लोड ऑफ द डबलू जी एस सी जेड एस सी कोच इस 5.680 तन हो जाएगा इसका अंसर 5.680 तन आए कुश्ण नमबर 39 को देखते हैं और कुश्ण नमबर 39 है ग्रॉस बेट अब डबलू जी एस सी जेड एस सी कोच इस 54.98 तन 54.98 तन साथियो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा डबलू जी एस सी जेड एस सी कोच को क्या कहते हैं आप जरूर लिखेगा ट्रांस्पोर्टिशन कोड पर कुश्ण नमबर 40 को देखें टियर वेट अब डबलू जी डबलू जी एस सी कोच इस 50 टन इसका क्या अंसर हो जागा 50 टन आए कुश्ण नमर 41 को देखते हैं कुश्ण नमर 41 है टोटल पे लोड अब डबलू जी एस सी डबलू जी एस सी कोच इस 3.680 टन आए नेक्स कुश्ण 42 को देखते हैं और कुश्ण नमर 42 है टीर वेट अब GS coach is 36.99 ton, tier weight GS coach का 36.99 ton हो चाहेगा, question number 43 को देखे, normal payload of the GS coach is 5.85 ton, 5.85 ton, next question 44 को देखे, what is our load of the GS coach, तो 100%, इसका answer 100%, question number 45 को देखे, question number 45 है, total payload of the GS coach is 11.70 ton, क्या हो जाएगा, 11.70 ton, आईए, question number 46 को देखे, in tier condition, the bogey frame bolster, clearance of non-SE, GS, SDC, SCN coach is 40 plus minus 5 mm, आईए, question number 47 को देखे, आईए, question number 47 को देखे, in gross load condition, the bogey frame bolster, clearance of non-AC, GS coach is 74 plus minus 3 mm, आईए, question number 48 को देखे, और question number 48 है, in tier condition, question number 48, in tier condition, the body bogey clearance of non-AC, GS, SDC, SCN coach is 70 plus minus 3 mm, हो जाएगा, आईए, question number 49 को देखे, question number 49 है, in gross load condition, the body bogey clearance of non-AC, GS, SCN coach is 36 plus minus 3 mm, हो जाएगा, साथियो, question को बार-बार देखे, screen set लीजेगा, उस पर practice ज़रूर करे, तो आईए, question number 50 को देखते है, what shall be the, pre-aid for cleaning of carpet of AC compartment, तो one month, इसका one month हो जाता है, साथियो, वीडियो कैसा लगा, comment section में जरूर बताएगा, और आपको syllabus के अनुसार हमारी प्रयात्न होगी, हमारी कोशिशे होगी, कि मैं उसको fulfill करू, एक जाम से before, तो आप नियमित रूप से honesty पुर्वक आप भी मिनाद करे, और हम भी कुशिश करेंगे, मेरा प्रयास रहेगा, कि मैं भी आपका जो requirement है, मैं उसको fulfill करू, साथियों बहुत बहुत धन्यवाद, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है, तो like जरूर कीजे, share कीजे, subscribe कीजे, और comment section में comment जरूर करें, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्केर